कर दो नहीं आए नहीं आपे हैं आपके शिकायस तो कम से लिखे शिकायस नहीं मिलेगी तो क्यासे मालूम चलेगा कि 102 वाले नहीं आरे कारवाई होगी लगभग लाइलाज बीमारी है इसके लिए बचाव ही एक सुरक्षा है बचाव ही बहुत बड़ा अपाय है इसलिए लोगों को एट्स के बारे में लक्षणों की जानकारी देना किस प्रकार फैलती है और उससे बचाव क्या है इस पे लोगों को जागरू करने का प्रयास किया गया जहां तो यदि हमारे समाज में एट्स के मरीज छुपे हुए हैं तो यदि हमारे केम्स लगाने से या वो आके अपनी जांचे कर आते हैं और निकलते हैं तो यह तो समाज के लिए और मरीजों के लिए अच्छी चीज है हुआ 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 है